कुद पर शक्त मत करो आपकी बरबादी हो जाएगे यह मैं अभी आपसे बात करने वाला हूँ मेरा नाम है डौक्टर दीपक करेकर आपका स्वागत है मैं पिछले 40 साल से मनोविकार से एक स्रोक सम्मोह होंता था फ्यसेनम मुक्तित नियुर महाराश्ने में अकॉला में प्र करेक्टिस करनों शक जो करते है न खुद पर वो बरबादी का कारण हो सकता है कुद पर शक मतलब क्या है कि बार बार वही दिमाग में लाना कि मैं नहीं कर सकुआंगा मेरे लिए संभ़ो नहीं है मैं इतना थान्ग केपम नहीं हूं मैरा experience कम है मैंने इतना ग्यान नहीं प कुछा कुछ सवाल पूछे क्या थै ? सवाल ये थै किesi नंबर एक वह था कि भई आदमें हालसी कुझ पाना क्यों करता आ है Unidos नंबर दू success होने के लिए जरूरी ये मालूम होने के माउजुद भी आदमी success क्यों हो पाता या क्यों नमबर तीन, आदमी अपना स्वयमनाश क्यों कर देता है, जिवन में हार क्यों जाता है, नमबर चार, सब कुछ आदमी को मिल सकता है, तबी भी उसको मिलता क्यों नहीं है, नमबर पांच, उसकी उन्नति क्यों नहीं होती, भगवान कृष्णा ने एक ही इसमें जवाब दिय खुद पर शक करना, तो आप खुद पर शक है, आता है, तो उसको निकालने का एक ही तरीका है, वो एक ही बहुत ज्ञान लो विशह में, जबरदस्त ज्ञान लेना, बहुत नॉलिज लेना, नमबर दो, अपने खुद के स्किल उसमें डेवलप करो, इतना स्किल्फुल हो जा उतना ज्यादा confidence आपको आएगा, तो knowledge, skill, experience, और attitude, positive attitude रखो, हर दम positive रखो, तो इसमें आपका विश्वाद बढ़ेगा, खुद के ओपर जो शक करते हो छोड़ देंगे आप, और आपको हर क्षेत्र में सफलता मिल सकती, जहां भी हाथ लगाँगे, वहां सोना हो जाएगा मगर वहां मैंने फिर से रिपिट कर रहा हूँ, एक तो knowledge, skill, experience, positive attitude, यह होना जरूरी है, वह आपको अच्छा लगा जो लोगों को शेर करो, ताकि लोगों को लगता है कि नहीं भी मुसे विश्वास नहीं है, मैं कर नहीं सकूँगा, यह डर है, definitely फायदा हो जाएगा, thank you very much पुछमा करीज़ को लोगों कि अपको अपको लोगों कि अपको अजय हो।